इलेक्शन कैंपेन का सवाल है, जन समर्थन का सवाल है, मतदाताओं के उत्साह का सवाल है। एक अभूतपूर्व नजरिया नजर दिखाई दे रहा है। और ये 400 पार का नारा प्रारंभ हुआ जनता से, आवाज हमारे कान पर पहले पड़ी जनता से, और धीरे धीरे वो गूंज बढ़ती गई। उसी प्रकार से हमारे कश्मीर के एक साथी ने मुझे कहा कि अब धारा 370 गई है, आपको 370 का नारा देना चाहिए। तो उसमें से फिर ये बीजेपी 370 एंड एनडीए 400 पार, ये बात जन जन में पहुंच गई।
लेकिन सर, इस चुनाव में मज़ेदार बात ये रही कि हार और जीत की बात कोई नहीं कर रहा, 400 से ज़्यादा या 400 से कम।
वैसे भी विपक्ष INDI alliance अगर आप देखें वो बन ही नहीं पाया। 3-4 बार उनके फोटो ऑप हुए, उसमें भी जो पहले में थे वो दूसरे में नहीं थे, दूसरे में थे वो तीसरे में नहीं थे। पहले कभी एक नंबर आते थे तो फिर तीसरे चौथे नंबर के लोग आने लगे। फिर उसमें कोई स्पिरिट भी नहीं था। चलिए मान लीजिए लोग नहीं जुड़े, लेकिन एक कोalition का धर्म होता है, उसका भी पालन नहीं होगा। उनका एक सबसे बड़ा साथी लेफ्ट था और उन्होंने केरल में जाकर के सबसे पहले फेज के चुनाव में ही लेफ्ट के पीठ में छुरा भोंक दिया। लेफ्ट के खिलाफ लड़े इतना ही नहीं, सबसे ज़्यादा कड़वी बातें, हल्की बातें कि इस चुनाव में सबसे ज़्यादा हुई तो केरल के फर्स्ट फेज के चुनाव में हुई और कांग्रेस और लेफ्ट के बीच में हुई। तो फिर वो बिखर गया, बिखर गया।